है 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 गाइस बेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल एंड कैसे हैं आप लोग गाइस सेकेंड लास्ट वीडियो मैंने बना आई थी एवेंज़ टू टू टी के उपर रिवीव के उपर आप लोग ने अच्छा प्यार दिया तो आज भी बजाच की ही एक बा आई गेस सबसे आदब बिखने वाली बाइक यह है जो मैं दिखाऊंगा तो ज़्यादा देर न करते हैं शुरू करते हैं अपने वीडियो को और पसंद आया तो कमेंट कीजेगा लाइक भी कर दीजेगा वीडियो को इससे तो यह है वो बाइक आपने देख लिया सामने से और पहचान गए होगे तो लुक अट इस बजाज पलसर 150 दोहजार बाइस मॉडल और यह देखो पलसर इंडिया में सबसे ज़्यादा बजाज में जिसको प्यार मिला है न वो है पलसर पलसर 150 को 150 मतलब सबसे ज़्यादे स्प्लेंडर भी किया है जैसा कि मैंने बताया उसक इक आप माइलेज ले लो कंफर्ट ले लो लुक ले लो यह सब चीज में ना 10 आउट ओफ 10 जाती है यह तो शुरू करते हैं यह वीडियो ओनर्शिप वीडियो रहेगी मैं सबसे पहले दिखा दूं कि बाइक चली कितनी है अच्छा यह ओन ही थी मैं फिर से ओफ ओन करके दिखा देता हूं तो गाइज बाइक चली है 16193 किलिमेटर बाइक चल चुकी है गाइज और तो बी ऑनेस्ट बहुत अच्छा चली है अभी तक कोई इश्व नहीं हुआ है और मैंने भी चलाया है इसे तो थोड़ा बहुत लुक की बात कर लेते तो लुक पलसर का तो फेम में स्प्लिट सीट आती है यह सिंगल सीट के साथ आती है तो आप साइड से देखते हो वह बैसिक सा अपना 150 का लोगो ग्रैब रिल यह साड़ी गार्ड और यह बैक फेंडर इसमें डिवल सस्पेंशन है मतलब लेप्ट राइट दोनों जो कंवेंशनल है वह चीज आती है इसमें और यह फूट रेस्ट यह भी फोल्डेवल यह फोल्डेवल है सेमी फोल्डेवल है यह देख सकते हो सेमी फोल्ड कर सकते हैं इसको और गियर लिवर जो की सिंगल टोग गियर लिवर नहीं है मतलब दोनों है चपल पेन के भी आप चलाओगे दिक्कत नहीं होगी औ और twin horn एक तो एक्स्टा लगाया है और suspension setup and reflector side में ये छोटे छोटे इसमें parking lights लगी हुई है एक इसमें आता है ना ये हेलोजन है बट बहुत अच्छा काम करती है ये रात में और यहां पर स्क्रीन पर बजाज का लोगो टायर तो अभी गाड़ी बहुत कम चली है तो टायर कंडिशन तो माशालला है बहुत अच्छी है और ABS ring disc brake and ABS sensor wire और इस तरब भी टंकी पहले ना टंकी पर वह नहीं आता था यह जो श्राउट होते हैं इसको हम श्राउट कहते हैं हम क्या कहते हैं मतलब company इसको श्राउट ही कहती है तो टैंक श्राउट पहले नहीं आती थी अब श्राउट मिलती है और यहां पर पलसर का white and red में sticker मिल जाता है पलसर लिखा हुआ नीचे की तरफ छोटकुसा लेग गार जो ड्यूक वगार में ऐसा ही छोटकुसा मिलता है और इसमें है ना कि आप तो जानते हूँ आप सब गाडियों से किक हड़ चुका है बट इसमें किक मिल जाता है आपको and 150 cc का एक्चुली यह होता है देखो यहाँ पर 149.50 cc का engine मिल जाता है ठीक है ब्लैक कलर का and बजाज DTSI powered तो बजाज का बहुत सारा जो technology है खुद का ही है DOHC and DTSI यह है और इधर भी एक brake lever और silencer जो की conventional है बट बहुत खुबसूरत लगता है देखने में पास्नल और यह भी एक यह समझे तो AVS के तरह है यह भी उसी टाइप का ring है यह आपको brake wheel jam होने से आपको बचाती है उपर की तरफ blinker है जो की normal सा basic सा blinker है LED नहीं मिलता और पीछे से LED backlight ओके और seat के गद्दे की बात करें तो देखो धास रहा है यह बढ़िया सा है seat का गद्दा और भी मीटर में दिखा दूँ तो मीटर में नो डाउट बहुत information रहता है इंजन चेकिलाइट आर्पीम मीटर स्पीडो मेटर क्लो मेटर वाच यह वो ओडो ट्रिपे बीसी यहां पे neutral का turn indicators का ABS का पर reset वगएरा जो कुछ भी होता है सब इसमें आपको आपको देखने को मि है यह हैंडर वार यह इसको बोलते हैं clip on हैंडर वार वह देखने को मिल जाता है और दो मिरर स्मिल जाते हैं ठीक है दोस्तों अभ बात कर लेते हैं कि चलने में बाइक कैसी है 16,000 जो चली है तो बाइक मतलब चलने में क्या है कोई दिक्कत परिशानी है या क्या तो गाइज आउवियस सी बात है अपने इंडिया की बाइक है अपने इंडियन कंपनी इंडियन ब्रैंड है तो मतलब अगर कंपेर किया जाए दूसरे जैसे सुजु की होंडा तो मैं होंडा का फैन हूं इंडियन होती है वो अलग ही होती है बट एर दा सेम टाइम बजाज का इंडियन थोड़ा अलग है इसका साउंड आपको अलग मिलेगा हलकी शी मतलब हलका सा बिलकुल माइनर वाइबरेशन मिल जाएंगे पलसर की आवाज अलग मिल जाएगी इसका खुद का टेकनोलोजी है DTSI तो कहीं ने कहीं कॉंपेर टू होंडा अपने जगा बहतर है बहुत बहतर है बजाज अपने जगा बहतर है इंडियन की दिलों में ये राज करती है पलसर हर एक घर में आपको मिल ही जाएगा गर घर में दो भाई है न तो उनके पास एक पलसर जरूर मिल जाएगा तो ऐसे चलने में कोई दिक्कत नहीं है ये दिल्ली की गाड़ी है मतब कोई दिक्कत नहीं हुई आने जाने या कुछ फ़ीय ऐसा वो 150 CC का है तो आप long trip भी कर सकते हो clip on handlebars है तो कुछ ऐसा ज़्यादा जुकना भी नहीं परता इसमें वह ऐसा नहीं है comfortness में ठीक ठाक है और सबसे पहले जो बात करनी चीए थी मुझे वो है mileage तो mileage माशालला इसका 50 तूटता नहीं है 50 देता यार ब्रेकिंग की बात करें तो ब्रेकिंग भी ठीक ठाक है suspension की बात करें तो टेलिस्कोपी के आगे और पीछे जो basic सा आता है वो है ठीक ठाक है बहुत लोगों के मुझे मैंने सुना है कि पलसर में हीटिंग इशू है तो डॉन नो वो क्यों कहते हैं व्याइविन का हीटिंग इशू आता होगा बट मेरे पलसर में ऐसा कभी हुआ नहीं कि हीटिंग इशू हो यह बहुत गरम हो गई हो ऐसा मुझे नहीं लगा यह डिपेंड करता है कि मतलब कि अचानक कितना चलाते हो और किस टेर्यन में चलाते हो किस वेढ़र में चलाते हो इस पर भी डिपेंड करता है हीटिंग इशू का और कौन सा सबसे जरूरी बात की इंजन ओयल आप यूज कर रहे हो अपने बाइट में इसकी सिटिंग पॉस्चर की बात करें तो आप देख सकते हो सिटिंग स्टांस जो होता है पॉस्चर होता है क्लिप उन से फिर बेसिक चीजें बताई अब मैं आपको इसका एक्जॉस्ट नोट सुनाता हूं कि बजाज की पल्सर की एक्जॉस्ट नोट कैसा होता है ओके एफाई यॉन यह देखो आइडियल साउंड है अब मैं थोड़ा रेप्स करके दिखाता हूं है कि देखा दोस्तों मैंने बहुत यूज किया है बहुत कंपनी का यूज किया बट यह बजाज क्या ना यह खुदका साउंड है अच्छा लगता है इसको हम करते हैं आफ्व यही थी ज्यादा मैं वीडियो लंबा नहीं गरूंगा यही छोटी से वीडियो थी आँगा आप लोग कहोगे तो माइलेस के ऊपर वीडियो इसका निकालूंगा देखेंगे 50 तक तो कनफॉर्म है दे देगी 50 से ऊपर भी देती है क्या ओके तो यही थी मिलते हैं अगली वीडियो में तिल देन बवाए टेक केर खुदा आफिज लिव लाइफ लिव द्रीम बूम